जयसियाराम बन्धुओं, HINDU RITUALS चैनल में आपका स्वागत है। सुख करता दुख हरता भगवान गजानन जी की सेवा के बारे में आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। जीवन में संसाधन पाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात है निर्विघ्नता पाना। आप सामान्य से श्रेणी में यात्रा कर रहे हो, समय से आपको गाड़ी पहुंचा दे तो आपको बहुत संतुष्टि मिलती है। और आप प्लेन के विशेष श्रेणी में जा रहे हो और घंटा, दो घंटा, दस घंटा लेट हो जाए तो आपका सारा ध्यान हट जाता है और सुख भी जो है दुख में बदल जाता है। ऐसे ही जीवन में संसाधन से घर मेरा भरा हो पर बच्चे बीमार हों और व्यापार में तमाम संकटों से घिरे हों तो हमारा मन जो है विचलित हो जाता है और हम सब कुछ होते हुए भी हम दुखी रहते हैं। तो समस्त कष्टों को दूर करने वाले भगवान विनायक की सेवा की बड़ी महिमा है। कलो चंडी विनायको। तो गणेश जी की सेवा की हजारों विधियां हैं, उनमें एक विशेष विधि है Sankashti ganesh chaturthi की पूजा की, जो इस बार रविवार 14 मई 2017 को पावन पर्व मनाया जाएगा। सायं 9:50 पर चंद्रोदय है मुंबई में, और जो उत्तर भारतीय हैं, बनारस में रहने वाले उधर, वो 20 मिनट पहले उसको मान सकते हैं। इस तरह से आप उसको जान सकते हैं। अब इसकी हम सेवा कैसे करें? जो नियमित करते आ रहे हैं वो तो अपने विधि अनुसार करें ही, पर मेरा इतना ही निवेदन है कि ऑफिस के बाद में लाखों लोग मंदिरों में जाते हैं और वहाँ जाकर के भी 2 घंटा लाइन लगाते हैं और उसमें काफ़ी भाई बंधु जो है अन्यान्य चर्चाएं करते हैं। तो मेरा निवेदन ये है कि वहाँ पहुँच करके बप्पा की सेवा करें, उनका ही ध्यान करें, बाकी कुछ भी चिंतन ना करें। मंदिर से जब बाहर निकल जाएं तो फिर अपनी दुनियादारी में लग जाएं। घर में आएँ सायंकाल, या जो लोग मंदिर में नहीं गए हैं उनको भी वही लाभ मिलेगा जो बप्पा की सेवा का लाभ मिलता है। हमारा समर्पण आवश्यक है। और घर में अगर हम सेवा कर रहे हैं तो सायं नहा करके, हो सके तो लाल वस्त्र धारण करके और लाल आसन पर बैठकर अथवा खड़े होकर के बप्पा को बढ़िया से एक अच्छे पात्र में बैठा करके उनको दूध से, पंचामृत से स्नान कराएं, अभिषेक करें और उसके बाद में दुर्वा दल उनको 1, 11, 21 अर्पण करें। दुर्वा दल का बड़ा महत्व है, इसकी कभी हम विशेष चर्चा करेंगे। एक दुर्वांकुर का इतना महत्व है कि करोड़ों जन्म का पाप नष्ट हो जाता है अगर हम श्रद्धापूर्वक गणेश जी को अर्पण करते हैं तो। तो दुर्वायामृत संपन्ना शतमूला शतांकुरा शतम पातक। पातक बहुत बड़ा होता है कि जैसे कोई हजारों गांवों को जला दे, उसके बाद जो पाप मिलता है वो एक पातक होता है। ऐसे सहस्त्रों पातक नाश करने की क्षमता अगर हम श्रद्धापूर्वक एक दुर्वा अर्पण करते हैं गणेश जी को।
उसके बाद में फूल चढ़ाएं, बढ़िया चंपा आदि सुगंधित फूल चढ़ाएं गणेश जी को, और लड्डू जो है उनका प्रिय वस्तु है उसका भोग लगाएं, या घर में जो भी उपलब्ध है, गुड़ है, गुड़ भी बहुत प्रिय है गणेश जी को, चना गुड़ का भोग लगा दें। बाहर की मिठाइयों से बचें और विशेष करके घर की बनी हुई, उसमें आपका तन मन धन तीनों जुड़ जाता है तो आपका वो बहुत बड़ा महत्व बढ़ जाता है। उसका भोग लगाएं, बैठ करके ओम गंग गणपतये नमः का एक माला जाप करें। उसके बाद में जो भी आपको आरती आती है, चाहे सुख करता दुख हरता सिंदूर लाल चढ़ायो या जय गणेश जय गणेश देवा, उसको जो है श्रद्धापूर्वक गाएं, आरती करें, प्रदक्षिणा करें, प्रणाम करें, बैठ करके संकीर्तन करें और आनंद मनाएं। असत्य से बचें, मतलब झूठ न बोलें, लहसुन प्याज का त्याग करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें और पूरा दिन प्रयास करें कि आज हम गणेश जी का ध्यान करके रखे हैं, बप्पा का हमने व्रत किया है, तो हर व्यक्ति से हम विनम्रतापूर्वक जो है प्रस्तुत हों। और कोई भी व्रत किया जाए तो उसका विशेष विधि यह है कि उसका पारण अगले दिन किया जाए। तो अगर हम ऐसा नहीं कर सकते तो जितना करेंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा। वैसा कीजिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, करना आवश्यक है। यही बड़ी बात है कि आप लोग इतनी श्रद्धा से कर रहे हैं। श्रद्धया सत्यमाप्यते, जो आप श्रद्धापूर्वक कर रहे हैं वही आपका सत्य रूप हो करके भगवान आपको निश्चित जो है आपकी अभिलाषा पूरी करेंगे, संकट से दूर करेंगे। और गणेश जी ऐसे देवता हैं कि उनके बारे में क्या कहा जाए, आप सभी जानते हैं। बिल्कुल हम तन मन धन से, मन क्रम वचन से तल्लीन होकर के अगर हम उनकी आराधना करते हैं तो जीवन का समस्त संकट दूर हो जाएगा और जीवन जो है, जो भी आपके पास है जो है वो उसका तो आप उपभोग कर भी पाएंगे और आपको जो चाहिए वो भी गणेश जी की जो है दया से तुरंत जो है सब कुछ आपको प्राप्त हो जाएगा। आवश्यकता है हमें सहृदयता पूर्वक जो है समर्पण पूर्वक बप्पा की सेवा करने की। तो फिर हम मिलेंगे और भी चर्चा करेंगे। आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई जिज्ञासा हो अपने सनातन धर्म पूजा पाठ विधि अनुष्ठान से, तो आप निश्चित हमें कमेंट करें, हमसे पूछें, हमें बड़ी प्रसन्नता होगी, हम अवश्य मार्गदर्शन करेंगे। जयसियाराम।